Hello friends, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने Pharmaceutical Analysis के the most important questions के बारे में। तो हमने जो अपने B Pharmacy 1st semester के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज को स्टार्ट कर दिया था, दो सब्जेक्ट हमने ऑलरेडी Cover कर चुके हैं, Pharmaceutics first and HAP first. उनकी वीडियोस अगर आपने नहीं देखी हो जाके आप चेकआउट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है। बाकी सर्च करके भी आप देख सकते हो। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एनालिसिस के बारे में। तो अगर आप लोगों को पता हो तो ये हमारी जो है रिवाइज्ड वीडियो, मतलब क्या है कि हमने पहले से जो है इनके दो साल पहले करीब हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए थे, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हेल्प भी किया, आप उनकी कमेंट सेक्शन में जाके भी चेकआउट कर सकते हो। तो आज हम क्या करेंगे, इसी को रिवाइज करेंगे। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी होगी ना एनालिसिस की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, तो ज़्यादा कुछ आपको डिफरेंस नहीं मिलने वाला। कुछ एक दो क्वेश्चन हम यहाँ ऐड करेंगे, क्योंकि उसमें से भी लगभग क्वेश्चन हमारे वही रिपीटेड होते रहते हैं, हमारे साल दर साल मतलब वही चलते रहते हैं, तो ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। चलिए देख लेते हैं क्या क्वेश्चन क्वेश्चन है। तो अगर हम कुछ नए वे में यहाँ पर जाने तो सबसे पहले तो जो लोग का कन्फ्यूजन रहता है किस किस यूनिवर्सिटी के लिए रहने वाले हैं, तो जो भी हमारी यूनिवर्सिटी या कॉलेज पीसीआई को फॉलो करते हैं सभी के लिए ये हमारे हेल्पफुल होने वाले हैं। बस डिफरेंस क्या हो जाता है, जैसे आरजीपी वाले बारे में क्या है कि पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आता है, तो इस तरह समझ लो कि वहाँ पर क्या होगा, इसको और डिटेल्स में पूछ लेंगे, या फिर दो क्वेश्चनों को एक साथ मिलाकर दे देते हैं, या कई बार आप देखोगे कि इनको ऑप्शन वाइज दे देंगे तो हर एक क्वेश्चन आपका पाँच पाँच का हो जाएगा, तो तीन क्वेश्चन पंद्रह के हो जाएंगे। तो इस तरह वहाँ पर क्वेश्चन बन जाते हैं। मतलब क्वेश्चन हमारा सेम रहेगा, अंदर का कंटेंट, बस उसकी लेंथ थोड़ी सी इंक्रीज कर देते हैं, यानी कि दो क्वेश्चन मिलाकर देते हैं इस तरह से। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बाकी सारी जितनी भी पीसीआई के अकॉर्डिंग है सबको ये लगभग लगभग हमारे सेम ही क्वेश्चन आ जाते हैं। बाकी इसमें देखा जाए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट हमारी थर्ड और फर्स्ट है। थर्ड में मतलब इसलिए क्योंकि इसमें क्वेश्चंस हमारे थोड़े ज़्यादा बन जाते हैं, सेम ही हमारा सेकंड वाला भी है कि कई बार क्या होता है सेकंड यूनिट से हमारे कई बार, मतलब ऐसा नहीं है हर बार, लेकिन कई बार क्या होता है सेकंड यूनिट से हमारे ज़्यादा क्वेश्चन आ जाते हैं। फर्स्ट यूनिट में हमारे दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो बिल्कुल फिक्स है हमारे, ठीक है। बाकी यहाँ पर थर्ड फोर्थ ये लगभग हमारे मीडियम है कि आता ही रहता है इनमें से बराबर बराबर। बाकी आप यहाँ पर नहीं हो तो आप लोगों के लिए दो वीडियो मैं सजेस्ट करूँगा। एक आपको देखनी है how to pass in pharmacy, कैसे पास होंगे फार्मेसी में। Second exam answer writing tips कि एग्जाम में आपको कैसे मतलब क्वेश्चन वगैरह लिखने हैं, तो उसके बारे में आपको यहाँ देखना पड़ेगा, ठीक है। बाकी टू मार्क्स की वीडियो हमारी बन के आएगी, तो अगर आपने ये वाली वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा ये निचोड़ वाली वीडियो आपको कितनी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। चलिए तो यहाँ अपने यूनिट फर्स्ट के क्वेश्चनों को समझते हैं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में। चलिए तो सबसे पहले अगर हम बात करें यूनिट फर्स्ट की, तो देखो यहाँ पर जो ये यूनिट हमारी सबसे इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इसमें दो ऐसे क्वेश्चन हैं जो हमारे बार बार रिपीटेड मोड पर आते ही रहते हैं एग्जाम में। तो आपको क्या होगा, क्वेश्चन के आगे कुछ इस तरह का साइन लगा होगा जो मैंने लगाया रेड पेन से। तो अगर ये क्वेश्चन ऐसा है ना तो इसको आपको बिल्कुल मिस करके ही नहीं आना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, पहला क्वेश्चन हमारा आता है what are errors, errors हमारे क्या होते हैं इसके बारे में आपको बताना है। Then classify them, types of error, यहाँ पे कई बार टाइप्स ऑफ एरर करके आता है। Then describe the methods of minimising error, यानी कि एरर्स को आप किस तरह कम कर सकते हो। ये पूरा एक लॉन्ग में क्वेश्चन आ जाता है टेन मार्क्स में, या कई बार सेवन वगैरह में एक में, या आरजीबी वाले आप समझ सकते हो, अगर फिफ्टीन में ये पूरा भी आ सकता है। तो इस तरह ही हमारा लॉन्ग क्वेश्चन एक बनता है। बाकी यहाँ सेकंड क्वेश्चन हमारा और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो आता है Describe the methods of expressing concentration in detail. तो इसके अंदर हमारे टोटल पाँच मेथड है, normality, molality, molality, molarity, formality और भी हैं। तो ये कुछ मेथड्स हैं हमारे जो एक्सप्रेस करते हैं कंसंट्रेशन को। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग जो है अच्छे से कर लेना। तो ये दो क्वेश्चन हमारे यूनिट फर्स्ट के हैं जो मस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको करने ही करने पड़ेंगे। उसके बाद यहाँ पर अगर हम देखें थर्ड क्वेश्चन हमारे इसमें से बनता है, discuss the preparation and standardisation of potassium permanganate, oxalic acid या फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो ये कुछ चीज़ें इनकी प्रिपरेशन वगैरह कैसे करनी है ये आप यहाँ पे पढ़ लेना। और उसके बाद कई बार शॉर्ट में क्वेश्चन हमारे बन के आ जाते हैं कि difference between primary and secondary solution, ये हमारे क्या होते हैं, एक्यूरेसी और प्रिसीजन का डिफरेंस आ जाता है, या कई बार various techniques of analysis, volumetric analysis, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। तो इनको मैं वैसे आपको प्रोवाइड कर दूंगा यूनिट फर्स्ट आपको अच्छे से। बाकी टाइम कम है तो मैं सोच रहा हूँ कि आपको क्वेश्चन वाइज सॉल्व करके प्रोवाइड कर दूँ। आप लोग कमेंट्स करके बताओ आपको किस तरह चाहिए, क्वेश्चन वाइज सॉल्व करके चाहिए या मतलब आपको पूरा एक चैप्टर वाइज चाहिए, कैसे चाहिए आप कमेंट करके बता दो। बाकी यहाँ पर एक क्वेश्चन और है आप लोगों से कि एनालिसिस की डेफिनेशन क्या होती है, ये आपको कमेंट्स लिख के बतानी है। तो यहाँ पर स्टार्टिंग ऐसे करनी है, pharmaceutical analysis is defined as it is the पूरा जो भी आप कमेंट करके बताओ, देखते हैं कितने लोगों को इसके बारे में आता है। पेपर देने जा रहे हो भाई, इसके बारे में इतना तो पता होना चाहिए। और लिखना जरूर, एक बार अगर आप लिख दोगे ना आपका पक्का हो जाएगा, एग्जाम में आ गया तो दो नंबर पक्के। उसके बाद यहाँ पर कुछ क्वेश्चन कई बार हमारे आ जाते हैं, चांस खराब हो, जैसे फार्माकोपिया तो नहीं आता कभी भी, लेकिन इम्प्योरिटीज़ और लिमिट टेस्ट के बारे में आ जाता है। तो ये आपने इनऑर्गेनिक में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, इनऑर्गेनिक में, बाकी मैं आपको पढ़ा दूंगा। तो वहाँ से ये क्वेश्चन हमारा कई बार आ जाता है, तो ये चीज़ों को आप फोकस इनऑर्गेनिक से ही मान लेना, यहाँ आ गया तो दोनों में आपके काम आ जाता है, ठीक है। तो ये हमारे मेन इसमें दो क्वेश्चन आप समझ गए होंगे यूनिट फर्स्ट में, इनको आप रट्टा लगा लो चाहे पढ़ लो, कैसे भी इन दोनों को बिल्कुल छोड़ के नहीं आना है। और ये थोड़े से आप शॉर्ट में मतलब टू मार्क्स के जो क्वेश्चन मैं लेके आऊँगा उसमें आपको इनका मिल ही जाएगा आंसर, तो इतना ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। तो पहली यूनिट से हमारे दो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। Then हमारी यूनिट सेकंड के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं। मैंने बोला ना कभी कभी क्या होता है इसमें से क्वेश्चन ज़्यादा आ जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन बनता है write a details note on theories of acid base indicator, या फिर एक और इसी के अंदर अगर आप सिलेबस देखोगे तो एसिड बेस इंडिकेटर भी है और एसिड बेस टाइट्रेशन भी है, तो दोनों की ही थ्योरीज हमारी हैं। इसमें स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के लिए थ्योरी इन सब है, तो ये दोनों ही हमारे इंपॉर्टेंट है। कई बार हमारा ये आता है, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट हमारा क्या है, एसिड बेस इंडिकेटर के ऊपर। तो ये आ जाता है कि, अ, theories of acid base indicator के बारे में लिखो, तो इसलिए ये मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट रखा। बाकी टाइट्रेशन के बारे में भी आप लोग देख लेना। उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें सेकंड हमारा आता है write a note on neutralisation curve. तो न्यूट्रलाइजेशन कर्व हमारा इसी टाइट्रेशन के लिए बनता है, strong acid versus strong base, weak acid versus weak base, strong acid versus, uh, weak base, तो इस तरह हमारा ये बनता है। तो वो मैं ट्राई करूंगा अगर आपको प्रोवाइड कर सकूँ, बाकी इसको आप अच्छे से देख लेना। उसके बाद यहाँ पर एक और क्वेश्चन हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट बन के आता है, write a note on alkalimetry and acidimetry. इन दोनों का डिफरेंस आपको कमेंट्स में, अ, कमेंट्स में नहीं, आपको मतलब पढ़ के जाना अच्छे से। एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है।
और फोर्थ इसका और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा आता है, define non aqueous titration and describe various types of solvent. Solvent हमारे कितने टाइप्स के होते हैं उसके बारे में आपको यहाँ बताना है। बाकी इसमें हमारे लेवलिंग सॉल्वेंट, डिफरेंशिएटिंग सॉल्वेंट, ये सब करके आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। तो अगर मैं ओवरऑल बताऊँ तो इसके अंदर ये स्टार्टिंग के जो चार क्वेश्चन है वो हमारे बहुत बार एग्जाम में आए हैं, मतलब ये सारे एग्जाम से ही उठाए हुए हैं, तो बहुत बार याद आते हैं। इन चारों को आप अच्छे से पढ़ के जाना क्योंकि ये चारों ही हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर यहाँ देखा जाए तो यूनिट सेकंड हमारी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है इनके मुकाबले, ठीक है। बाकी यहाँ पर बात करें तो कई बार एक आध बार आ जाते हैं एस्टिमेशन ऑफ सोडियम बेंजोएट और हेंडरसन एसिड इक्वेशन हमारी ये इनऑर्गेनिक के अंदर अच्छे से आपने पढ़ रखी होगी तो ये करा देना। और जो मेरे प्रीवियस क्वेश्चन थे दो साल पुराने उनमें भी ये सब थे, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को आप जो अच्छे से तैयार कर लेना। अब अगर हम बात करें यूनिट थर्ड के बारे में तो इसके अंदर हमारे तीन मेथड आते हैं प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन के अंदर, Mohr method, Volhard method and Fajans method. अब देखा जाए तो तीनों को हम कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बोल सकते क्योंकि तीनों बदल बदल के आते रहते हैं, कई बार ये कई बार ये। तो इन तीनों को आप जो अच्छा कर लेना अगर आप कर सको तो, क्योंकि आता जरूर है, ऐसा नहीं कि आता नहीं है, इन तीनों में से आता जरूर है। कई बार केवल कोई एक आ जाता है, यानी कि मान लो मोहर आ गया या फिर वोलार्ड या फैजांस आ गया, और कई बार क्या होता है दो को को एक साथ मिला के दे देते हैं। ऐसे करते हैं कि मान लो write detail note on Mohr method and Volhard method, तो दो को मिलाकर दे देते हैं। तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि ज़्यादा लेंथ ही नहीं, आप फाइव फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग तीनों को कर लो। अगर दो आ जाते हैं तो भी आप बना के लिख के आ सकते हो, then में आएगा, और एक आ जाता है तब भी आप बना के लिख सकते हो। तो कोई भी हो तीनों को आप तैयार कर लेना, लेकिन अगर प्रेफरेंस मानोगे तो मोहर वाला तो आप हंड्रेड परसेंट करके ही जाना, बाकी इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे, क्योंकि कई बार फैजांस आया है कई बार बोलार्ड आया तो हम कंफ्यूज वैसे ही हैं। तो ठीक है, तो इसको आप अच्छे से करके जाना, बाकी आप इनमें से कोई भी एक देख सकते हो, ठीक है। मोस्टली फैजांस भी आ जाता है, कभी बोलार्ड भी आ जाता है। उसके बाद सेकंड इसमें क्वेश्चन आता है हमारा, what is complexometric titration. तो इसकी डेफिनेशन है, दो में भी आपको मिल जाएगी, वैसे कोई बड़ी चीज़ नहीं है। मेन इसके अंदर क्वेश्चन आता है discuss in brief about masking and demasking agent. तो ये वाला क्वेश्चन हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार आया है, तो इसको आप देख सकते हो। उसके बाद इसके अंदर सबसे the most important part आता है ग्रेविमेट्री, जो हमारे यूनिट थर्ड के अंदर आता है। और मैंने आपको पहले ही बोला यूनिट थर्ड हमारी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनमें से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है। उसके बाद ग्रेविमेट्री में से मोस्टली टाइम हमारा क्वेश्चन आता ही आता है, तो दो क्वेश्चन तो आपके कंफर्म हो गए कि आने ही आने हैं। मास्किंग डीमास्किंग हमारा आ सकता है, चांस है, लेकिन ये भी इंपॉर्टेंट है वैसे। तो ग्रेविमेट्री हमारा कंफर्म है, क्या होता है इसको डिफाइन करना है। Then write the various step involve in gravimetric analysis. तो ग्रेविमेट्री एनालिसिस के लिए पूरा हमारा एक मतलब इस तरह सात आठ स्टेप है जिनसे हम इस पूरे ग्रेविमेट्री को कर सकते हैं, तो वो सारे स्टेप यहाँ पे आने चाहिए। और स्टेप के अंदर के भी कुछ पार्ट है वो भी हमारे कई बार डेफिनेशन में आ जाते हैं, जैसे इग्निशन क्या है, ड्राइंग क्या है, डाइजेशन क्या है, तो ये चीज़ भी आप अच्छे से पढ़ लेना। उसके बाद यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन भी हमारा उतना ही इंपॉर्टेंट है कि difference between co precipitation and post precipitation, तो इसको आप जो है अच्छे से यहाँ पर देख के जाना। तो अगर देखा जाए तो आपको यहाँ पर भी चार क्वेश्चन ऐसे मिलते हैं जो आपको हंड्रेड परसेंट करके ही जाने हैं।
ये चारों आप यहाँ देख सकते हो। उसके बाद फिफ्थ हमारा आता है basic principle method application of derivatization titration. किस्मत खराब होती है, एक आध बार आ जाता है, पता नहीं आता। बाकी एस्टिमेशन हमारी आती ज़रूर है, लेकिन कंफर्म नहीं है किसकी आए। कभी बेरियम सल्फेट की, कभी कैल्शियम ग्लूकोनेट या इनके अपोज में भी है क्या उनके आ जाती है। तो फिर मैंने इसको इंपॉर्टेंस में नहीं डाला क्योंकि ये बदल बदल के आती रहती है, आप कितना ही पढ़ोगे यहाँ पर। तो ये चार क्वेश्चन आप अच्छे से करके जाना। उसके बाद यूनिट फोर्थ के बारे में बात करें तो यहाँ पर सिर्फ एक क्वेश्चन है जो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मोस्टली टाइम हमारा आ जाता है और एक उसके मतलब अल्टरनेट में आ सकता है। तो यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट हमारा आता है डिफाइन रिडक्स टाइट्रेशन, ना ना ना, ये आता है describe the concept of oxidation and reduction. तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन का कंसेप्ट आपको याद रखना। अब देखो यूनिट फोर से क्वेश्चन तो एक आना है, तो मोस्टली हमारा ये क्वेश्चन आ जाता है, यही आता है मोस्टली टाइम, और ये क्वेश्चन सिंपल भी बहुत है। तो आप क्या करोगे, इसको अच्छे से पढ़ लो क्योंकि ये भाई कंफर्म हो जाते हैं कि ये हमारे आने ही आने वाले हैं। इसके अलावा फिर इनके अपोज, इनके अल्टरनेट अगर ये नहीं आता तो ये क्वेश्चन आता है कि explain the iodimetry and iodometry. Iodimetry और आइडोमेट्री कई बार इनके डिफरेंस करके देते थे कि differentiate between iodimetry and iodometry. तो ये दो क्वेश्चन हमारे यूनिट फोर्थ के वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आप अच्छे से करके जाना। बाकी कई बार इसी में से और बन जाते हैं कि इंडिकेटर यूज रिडक्टाइजेशन क्या कैसे है, फिर डाइक्रोमेट्री कैरीमेट्री, इनको दो नंबर के अकॉर्डिंग कर लेना। तो इंडिकेटर यूज वाला भी कई बार आ जाता है। तो इसमें दो क्वेश्चन हमारे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप अच्छे से करके ना, ऑक्सीडेशन रिडक्शन वाला तो छोड़ना ही नहीं है आपको, ठीक है। तो यहाँ इस वाली यूनिट से आपको दो क्वेश्चन ऐसे मिल गए इंपॉर्टेंट वाले। अब अगर हम यूनिट फिफ्थ के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी हमारे को जो इंपॉर्टेंट बनते हैं तो एक इसमें कंडक्टोमेट्रिक टाइट्रेशन वाला बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा। तो इस कंडक्टोमेट्रिक टाइट्रेशन को आप डिटेल्स में ही अच्छे से पढ़ लेना, इसमें कई बार जो है टाइप्स, प्रिंसिपल, इंस्ट्रूमेंटल, ये ऐसे करके क्वेश्चन आ जाते हैं। उसके बाद इसमें सेकंड हमारा क्वेश्चन आता है write a construction of electrochemical cell. तो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल हमारे कुछ होते हैं standard hydrogen, silver chloride electrode या कैलामाइड इलेक्ट्रोड। तो ये कैलामाइड वाला थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको आप बिल्कुल मिस मत करना, बाकी ये वाले अच्छे से पढ़ लेना। तो इनको इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बोलते हैं, पोटेंशियोमेट्री के अंदर आता है, तो ये चीज़ आप देख लेना। तो इसमें ये वाला एक हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है। Then ये थर्ड वाला हमारा जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमारा आता है ड्रॉपिंग मरकरी इलेक्ट्रोड। तो यहाँ पर आता है define polarography, then explain the mechanism of dropping mercury electrode. ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से देख लें, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारा मोस्टली टाइम आ ही जाता है। तो यहाँ से भी आपको दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट मिल गए। बाकी शॉर्ट नोट ये पढ़ लेना, एंड पॉइंट को ऐसे डिटरमाइन करते हैं पोटेंशियल टाइट्रोमीटर में या ग्लास कर, इनका बस ओवरव्यू ले लेना कि क्या चीज़ें होती है। तो अगर देखा जाए तो यूनिट फिफ्थ में भी हमारे दो क्वेश्चन मिल गए। तो अगर हम ओवरऑल देखें, देखो ये इंपॉर्टेंट तो हमारे हैं, लगभग बीस के करीब साइज क्वेश्चन हो गए, लेकिन इनमें भी और टॉप के क्वेश्चन देखें तो कितने हमारे एक दो, दो क्वेश्चन हमारे यूनिट फिफ्थ में, फिर दो इसमें तो तीन चार हो गए, फिर चार इसमें, चार पाँच छः सात आठ क्वेश्चन, और चार इसमें नौ दस ग्यारह बारह क्वेश्चन हो गए। और यहाँ पर देखा जाए तेरह चौदह, यानी कि टोटल देखा जाए फोर्टीन, इसको आप एक मिला लो तो आपके देखा जाए ओवरऑल फिफ्टीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप पढ़ के ही जाओगे, और उन पंद्रह में से मैं गारंटी दे रहा हूँ सात से आठ क्वेश्चन आपके फंसेंगे, और सात आठ क्वेश्चन अगर आप किसी पेपर में करके आते हो तो पास तो आप बड़े आराम से हो जाओगे, बाकी दो नंबर वाले आपके पास होते ही हैं। तो अगर ओवरऑल देखा जाए तो इस वीडियो के अंदर आपको टॉप फिफ्टीन एनालिसिस के क्वेश्चन मिल गए जो आपको हंड्रेड परसेंट पास कराने में हेल्प करने वाले हैं। तो बस इसी वीडियो में इतना ही। अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओ, बाकी Pharmaceutical Analysis की डेफिनेशन कमेंट्स में बताओ। बाकी यहाँ मैंने और भी कुछ पूछा था, ये बताना है कि मतलब यूनिट वाइज आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करें, हम क्वेश्चन वाइज करें यहाँ पर कि चैप्टर वाइज करें, मतलब चैप्टर जो सिलेबस वाइज करें कि यूनिट वाइज करें, Important क्वेश्चन बनाए इनके अकॉर्डिंग। ठीक है, तो ये कमेंट करके बताओ। बाकी ऑल the best आपके एग्जाम के लिए, मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए आप अपना और अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।